Hello friends, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। फ्रेंड्स, super TET में जो एक सब्जेक्ट है जीवन कौशल, आज मैं आप लोगों के लिए जीवन कौशल सब्जेक्ट लेकर आई हुई हूँ और जीवन कौशल के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि जीवन कौशल में हम लोगों को क्या-क्या पढ़ना है, इसका पाठ्यक्रम क्या है। तो फ्रेंड्स, इसमें हम लोगों को छः टॉपिक पढ़ने हैं। पहला टॉपिक है अभिप्रेरणा, दूसरा टॉपिक है दंड एवं पुरस्कार, तीसरा टॉपिक है व्यावसायिक आचरण की नीति, चौथा टॉपिक है संवैधानिक एवं मानवीय नीति मूल्य, पांचवा टॉपिक है शिक्षक की भूमिकाएँ और छठा टॉपिक है जीवन कौशल एवं अभिवृद्धि। फ्रेंड, जैसा कि super TET की सत्रह हज़ार भर्ती वाली सूचना सभी को मिल ही गई है, तो आप लोग सभी लोग अपनी पढ़ाई को जारी रखिए और हमारे साथ अपनी तैयारी को शुरुआत से करते रहिए। तो आज हम लोग पहला टॉपिक हमारा अभिप्रेरणा, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो बात करते हैं कि अभिप्रेरणा क्या है। तो फ्रेंड, जो अभिप्रेरणा शब्द है वह अंग्रेजी के मोटिवेशन से लिया गया है, जो कि लैटिन के मोटम शब्द से निकला है, जिसका अर्थ है गतिशील करना या चलायमान करना। फ्रेंड्स, जो अभिप्रेरणा है, मैस्लो ने अभिप्रेरणा को दो बताए हैं कि अभिप्रेरणा के दो प्रेरक हैं। कौन-कौन से? जन्मजात प्रेरक और अर्जित प्रेरक। जन्मजात प्रेरक में आता है भूख और अर्जित प्रेरक में आता है संपत्ति, क्योंकि संपत्ति जो है वो हम लोग अर्जित करते हैं। अब भूख जो है वो हमारी जन्मजात होती है, भूख है, प्यास है, ये सब हमारी जन्मजात होती है। थॉमसन ने क्या किया है? थॉमसन ने अभिप्रेरक दो बताए हैं। उन्होंने कौन-कौन से बताए हैं? स्वाभाविक और कृत्रिम। तो स्वाभाविक उन्होंने बताया है भूख और कृत्रिम बताया है संपत्ति को। फिर आते हैं गैरेट। गैरेट ने अभिप्रेरक तीन बताए हैं। कौन-कौन से? जैविक अभिप्रेरक, सामाजिक अभिप्रेरक और मनोवैज्ञानिक अभिप्रेरक। जैविक में उन्होंने भूख को बताया है, सामाजिक में संपत्ति को बताया है और मनोवैज्ञानिक प्रेरक में खुशी एवं संतुष्टि को बताया है। अब बात करते हैं कि अभिप्रेरणा के कितने तत्व हैं। तो फ्रेंड्स, अभिप्रेरणा के तीन तत्व हैं जो हल के सिद्धांत से लिए गए हैं। पहला है आवश्यकता, दूसरा है प्रणोद चालक या अंतर्नोद और तीसरा है प्रोत्साहन या संतोषक। तो आवश्यकता में हमारी आता है पानी, प्यास जो है वो हमारा प्रणोद है और प्रोत्साहन क्या है? पानी की प्राप्ति। जैसे किसी व्यक्ति, कोई व्यक्ति है, उसको प्यास लगी है तो उसकी आवश्यकता क्या है? उसकी आवश्यकता है पानी। और जब वो पानी को पा लेगा तो वो उसका क्या होगा? प्रोत्साहन होगा। फिर आते हैं कि अभिप्रेरणा के प्रमुख सिद्धांत कौन-कौन से हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग अभिप्रेरणा के प्रमुख सिद्धांतों के ऊपर चर्चा करेंगे। पहला सिद्धांत है विरोधी प्रक्रिया का सिद्धांत। तो फ्रेंड्स, विरोधी प्रक्रिया के सिद्धांत के प्रतिपादक रिचर्ड सोलोमन एवं कोर्बिट हैं। फ्रेंड्स, इस सिद्धांत में क्या हुआ है? इस सिद्धांत के लिए जो कोर्बिट एवं सोलोमन हैं, उन्होंने क्या किया, कुत्ते तथा कुछ नर एवं मादा भेड़ों को लिया और उन पर इसका प्रयोग किया। इस सिद्धांत का सारांश यह निकला कि शुरुआत में जिस कार्य से सुख या दुख मिलता है, बाद में उसी कार्य से दुख या सुख मिलता है। जैसे कैसे फ्रेंड्स, जैसे एक व्यक्ति है तो उस व्यक्ति को पहली बार अपना पसंदीदा भोजन खाने पर जो संतुष्टि मिलती है, वही संतुष्टि लगातार दो वर्ष उसी भोजन को खाने से असंतुष्टि में बदल जाती है। कोई भी व्यक्ति है, आप उसको एक ही चीज़ खाने के लिए दे रहे हैं लगातार, वो उसे कितनी भी प्रिय हो, एक ना एक दिन वह उसे बेकार लगेगी ही। तो वही इसमें इन्होंने विरोधी प्रतिक्रिया के सिद्धांत में रिचर्ड सोलोमन और कोविड ने भी यही कहा है। अब दूसरा हमारा सिद्धांत आता है आनुवंशिकी पैटर्न का सिद्धांत। तो फ्रेंड्स, यह जो सिद्धांत है यह कोनरेड लॉरेंज ने दिया है और यह फ्रांस जो फ्रांसीसी फ्रांसिस गाल्टन के वंशानुक्रम के अध्ययन से बहुत प्रभावित थे। जो कॉनरेड लॉरेंज है या फ्रांसिस गाल्टन का जो वंशानुक्रम का अध्ययन है उससे बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे। लॉरेंज मानते थे कि कई समुदायों को कई पीढ़ियाँ बीत जाने या वातावरण परिवर्तन हो जाने के बाद भी एक व्यवसाय में लगे रहना आनुवंशिकी पैटर्न की प्रेरणा का उदाहरण। कहने का तात्पर्य यह है फ्रेंड्स, जैसे कोई एक व्यक्ति है, मान लीजिए कोई एक डॉक्टर है, उसका पुत्र भी डॉक्टर हुआ और उसका पोता भी डॉक्टर हुआ, तो ऐसे पीढ़ी दर पीढ़ी वही एक ही कार्य होता रहता है। तो जब वही एक ही व्यवसाय में आदमी लगा रहेगा तो उसे ही क्या कहेंगे? आनुवंशिकी पैटर्न। फ्रेंड्स, हमारा अगला जो टॉपिक है, सिद्धांत है हमारा फ्रायड का मूल इच्छा का सिद्धांत। तो मूल इच्छा का सिद्धांत इसमें क्या बताया गया है? तो इसके जो जन्मदाता हैं वो है फ्रायड। अभिप्रेरणा का मूल इच्छा सिद्धांत फ्रायड द्वारा दिया गया है। इसमें इन्होंने दो प्रकार की इच्छाओं को बताया है। फ्रायड ने कहा है कि जो हमारी इच्छाएँ हैं वह दो प्रकार की होती हैं। एक होती है जीवन मूल इच्छा और दूसरी होती है मृत्यु मूल इच्छा। जो हमारी जीवन मूल इच्छा है इसे ईरोज और मृत्यु मूल इच्छा को थानाटोज कहा है।
इरोज क्या है? हमारी सफलता और थानाटोज हमारी असफलता। तो फ्रेंड्स, सफलता के रूप में इरोज एक जीवनदायी शक्ति है तथा असफलता के रूप में थानाटोज एक चिंता, कुंठा आदि से भरने वाली शक्ति है। हमारा अगला जो सिद्धांत है वह है आंतरिक प्रेरणा का सिद्धांत। जो आंतरिक प्रेरणा का सिद्धांत है यह हार्लो ने दिया है और इन्होंने बंदरों पर एक प्रयोग करके आंतरिक प्रेरणा के सिद्धांत की रचना की है। इन्होंने बंदरों पर आधारित एक खेल का आयोजन किया जिसमें बंदरों को खेल खेल में इनाम के तौर पर कुछ खाने के लिए दिया जाता था। कुछ समय के बाद बंदर एक, बंदरों में क्या हुआ, एक बदलाव आया। वह खाने के समय नहीं आते थे, लेकिन जब खेलने का समय होता था तब वह नियमित रूप से आते थे। तो इससे हार्ले ने यह निष्कर्ष निकाला कि शुरुआत में भले ही हम किसी कार्य को लालच में या पुरस्कार में करते हैं, लेकिन कुछ समय बाद वह उसी कार्य को करने के लिए आंतरिक रूप से तैयार हो जाते हैं। यही उन बंदरों के साथ में हुआ। हमारा अगला सिद्धांत है ई आर जी सिद्धांत। ई ई यानी एग्जिस्टेंस, आर यानी रिलेशन, रिलेटेडनेस और जी यानी ग्रोथ। तो जो हमारा ई आर जी का सिद्धांत है वह एल्डरफर ने दिया था। इस सिद्धांत में मैस्लो की पांच मांगों को तीन मांगों में बदल दिया गया। मैस्लो की पांच मांगे हैं और एल्डरफर की तीन मांगे हैं। इनकी तीन मांग कौन कौन सी है? एक है अस्तित्ववादी मांग, दूसरी है संबंध की मांग और तीसरी है समृद्धि की मांग। अस्तित्ववादी मांग में इन्होंने कौन कौन सी चीज़ें कही हैं? तो अस्तित्ववादी मांग में भोजन, पानी, नींद और सुरक्षा की बात कही है। संबंध की मांग में परिवार, मित्र और रिश्तेदार की बात कही है। समृद्धि की मांग में सफलता, सम्मान, लक्ष्य की प्राप्ति की बात की है। इस सिद्धांत में मैस्लो की जैविकी एवं सुरक्षा को अस्तित्व मांग में, प्रेम एवं लगाव को संबंध मांग में तथा सम्मान एवं आत्मसिद्धि मांग को समृद्धि की मांग में समाहित किया गया है। फ्रेंड्स, अगला हमारा जो सिद्धांत है वह है प्रत्याशा का सिद्धांत और यह सिद्धांत विक्टर ब्रूम ब्रूम ने दिया है। इस सिद्धांत में अभिप्रेरणा के तीन तत्वों का गुणनफल या अंतःक्रिया का परिणाम बताया है। तो फ्रेंड्स, यह जो सिद्धांत है इसमें ब्रूनर ने बताया है कि जो अभिप्रेरणा है वह तीन तत्वों के गुणनफल और उनके अंतःक्रिया का परिणाम है। तो फ्रेंड्स, वह तीन तत्व कौन कौन से हैं? पहला तो है कर्षण, दूसरा है यांत्रिकता और तीसरा है प्रत्याशा। कर्षण यानी क्या मैं यह कार्य कर करने की इच्छा रखता हूँ। इसमें फ्रेंड्स यह है कि सभी का आंसर पॉजिटिव ही आएगा, इसमें निगेटिव आंसर नहीं आएगा। फिर दूसरा, क्या कार्य करने पर पुरस्कार मिलेगा?
प्रत्याशा, क्या पुरस्कार उम्मीद के अनुसार मिलेगा? जैसे कोई भी व्यक्ति है तो वो पहले सोचेगा कि मैं ये कार्य कर सकता हूँ तो हाँ मैं कर सकता हूँ। क्या कार्य संपन्न होने पर पुरस्कार मिलेगा? तो फ्रेंड्स, पुरस्कार मिलेगा तभी तो वह कार्य को करेगा। फिर क्या पुरस्कार उम्मीद के अनुसार मिलेगा? तो आप जैसा कार्य करेंगे पुरस्कार उसी के अनुरूप ही तो मिलेगा। तो इसमें जो भी आंसर है वह पॉजिटिव वे में आएंगे। प्रत्येक व्यक्ति किसी कार्य को करते समय फ़ायदे की एक उम्मीद या प्रत्याशा रखता है और फ़ायदा या प्रत्याशा के बराबर, प्रत्याशा से ज़्यादा तभी उस कार्य को करने के लिए प्रेरित होता है। कहने का तात्पर्य यह है कि फ्रेंड, अगर कोई व्यक्ति है वह किसी कार्य को तभी करेगा जब उसको या तो का फ़ायदा उसके बराबर हो, या तो कार्य के बराबर फ़ायदा हो, या कार्य से ज़्यादा हो। क्योंकि कार्य से कम अगर उसको फ़ायदा होगा तो वह कार्य ही क्यों करेगा, वो कार्य ही नहीं करेगा। यानी अभिप्रेरणा बराबर कर्षण गुणे यांत्रिकता गुणे प्रत्याशा। फ्रेंड्स, अगला हमारा सिद्धांत है द्विकारक सिद्धांत, और यह द्विकारक सिद्धांत हर्ज़बर्ग की देन है। इसके लिए इन्होंने अमेरिका के 113 उद्योगों में लगभग 200 अभियंताओं का अध्ययन किया तथा इसके फलस्वरूप उन्होंने अभिप्रेरणा के दो कारक बताए। एक इन्होंने बताया संवर्धन स्वास्थ्यप्रद कारक और दूसरा बताया प्रेरकीय कारक। संवर्धन कारक में इन्होंने बताया पैसा, वेतन और संपत्ति, और प्रेरकीय कारक में इन्होंने बताया पहचान, सम्मान, निर्णय में भागीदारी। पैसा जरूरतें पूरी करने वाला स्वास्थ्यप्रद कारक है, जो कि पहचान प्रेरकीय कारक है। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक यहीं पे समाप्त होता है और इसके आगे हम लोग अगले दिन डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, आप लोगों को अगर यह सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। फ्रेंड्स, आप लोग लाइक नहीं करते हैं, अगर आप लोग लाइक नहीं करेंगे तो मुझे मोटिवेशन कैसे मिलेगा? तो फ्रेंड्स, आप लोग चैनल को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.